जिला कांगड़ा में बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं को देखते हुए दो पहिया वाहन चालकों को सुरक्षित करने के लिए जिला पुलिस द्वारा शुरू किया गया सुरक्षित हूं मैं अभियान से अब तक सत्तर फीसदी जनता जुड़ चुकी है। अभियान की कमान खुद ए एस पी हितेश लखनपाल संभाले हुए हैं। उनकी देखरेख में जिला मुख्यालय के आसपास के क्षेत्रों में जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें ए एस पी हितेश लखनपाल सहित पुलिस स्टाफ द्वारा दो पहिया व चौपहिया वाहन चालकों को डबल हेलमेट पहनने और व सीट बेल्ट के साथ वाहन चलाने के बारे में जागरूक किया जा रहा है। धर्मशाला के समीप शीला चौक में अभियान चलाते हुए वाहन चालकों को जागरूक किया गया। कांगड़ा ए एस पी ने बताया कि सड़क दुर्घटनाओं में विशेषकर दोपहिया वाहनों में पीछे बैठे व्यक्ति को ज्यादा नुकसान होता है, इसी के चलते डबल हेलमेट के बारे में लोगों को जागरूक किया जा रहा है। अभियान के तहत मेन रोड के साथ साथ लिंक रोड पर भी यातायात नियमों की अनुपालना सुनिश्चित करने को पुलिस का फोकस है। बिना हेलमेट दोपहिया वाहन चालक का तीन हजार रुपये का चालान हो सकता है। ऐसे में चालान से बचना है तो हेलमेट पहने।
सुरक्षित हूँ मैं अभियान के तहत जो है आज भी हम लोगों का अवेयरनेस के लिए शीला चौक पे खड़े हैं। हमारे पुलिस पर्सनल जितने भी सारे हैं लोगों को डबल हेलमेट और सीट बेल्ट के इंपॉर्टेंस के बारे में बता रहे हैं। जिन लोगों ने सीट बेल्ट नहीं लगाई है उनसे सीट बेल्ट लगाई जा रही है और जिन लोगों ने हेलमेट नहीं लगाया उनको बताया जा रहा है, क्योंकि कल हमारा लास्ट डेट है, फिर उसके बाद जो है इसमें प्यूनिटिव एक्शन लिया जाएगा। और आपको बताते हुए मुझे हर्ष हो रहा है, काफ़ी लोग जो है हमारे सेवेंटी परसेंट लोग जो हैं हमारे इस आह्वान से उस, आ, साथ जुड़कर जो है हेलमेट पहन रहे हैं। और आप देखेंगे रैंडमली भी डबल हेलमेट भी लोग बहुत ज़्यादा लोग पहन रहे हैं, सिंगल तो सभी पहन रही हैं। तो ये हमारे लोगों के लिए और हमारे लिए अच्छा है। हमारा जो लिंक रोड है, कॉलेज रोड है, ये बस स्टैंड रोड है, यहाँ पे सभी जगह फोकस है। धीरे धीरे आप देखते जाएंगे जगह जगह जाके जो है पुलिस अवेयरनेस भी करेगी और उनका चालान भी करेगी। बिल्कुल देखिए, डबल हेलमेट का जो चालान है उसका तीन हज़ार रुपये फ़ाइन है, तो तीन हज़ार रुपये देने से अच्छा है कि अपना हेलमेट पहने और अपना भी सुरक्षित रहें। आंकड़े देखें तो हमेशा देखा गया है कि टू व्हीलर में जो भी जब भी एक्सीडेंट हुए हैं तो फैटल एक्सीडेंट डेथ्स बहुत ज़्यादा हुई हैं और जो पीछे बैठने वाला पैसेंजर है उसकी ज़्यादा हर्ट हुआ है। उस पर भी बिल्कुल सेक्शन वन सेवन सेवन के तहत कार्रवाई की जाएगी। Modification of car is not allowed under M V Act. तो ये सारी चीज़ों पर ध्यान रखते हुए साथ ही साथ जो हमारा अभी फोकस जो है लोगों को अवेयर करने का है।
Himachal Plus News के लिए कांगड़ा ब्यूरो से संजीव महाजन की रिपोर्ट।